हालो दोस्तो टेक यूट्यूवर आभी यूट्यूव चैनल के उपर आप सब का स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो लेकर हैं हूँ और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप बटसेब के उपर परसनल चैट के उपर कैसे दोस्तो पासपर लगाएं कैसे उसे दोस्तो लॉक करें आज की वीडियो में सारा स्टेब बाई स्टेब बताऊंगा यदि आपने वीडियो को देखने से पहले टेक यूट्यूवर आभी यूट्यूव चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो notification आपको सबसे पहले पहुंचे, देखिए दोस्तो, सबसे फिले WhatsApp के उबर आते हैं, ये एक number है, मैंने इसके उबर click किया, जैसे click किया दोस्तो, कुछ इस तरह से एक password मांग रहा है, अब ये password डालूँगा, तो ही दोस्तो open होगा ये WhatsApp, अब देखिए, मैं password डालता हूँ, मैंने password डाल दिया, देन दोस्तो, सारी chat जो दोस्तो open होगी, अब दोस्तो, फिर से मैं cut करूँगा, देन दोस्तो, click करूँगा, फिर से password मांगेगा, फिर से password डालूँगा, तभी chat open होगी, यदि दोस्तो, किसी और chat के उपर मैं click करता हूँ, तो वहाँ पर ये नहीं मांग एक जिसके ओपर मैंने lock लगा के रखा है वही पर दोस्तों यह lock मांगेगा आप finger lock भी लगा सकते हो जिनके मुल्ब में finger lock है वह finger भी लगा सकते हैं अच्छे तरीके से नहीं तो दोस्तों आप pattern या password लगा सकते हो यह कैसे लगाते सबसे पहले आपको setting में जाना है जैसे दूसर आप setting में जाओगे आपको click कर देना है additional setting पे additional setting then आपको click करना है accessibility पे then आपको यहाँ पर होगा download services इसे रोग के रखना है यहाँ पर ok कर देना है then cut कर दिया अब video के description में जाना है chat for locker नाम से application देखने को मिलेगी उस application को आपको सबसे पहले install करना है then password कुछ नहीं करना है सबसे पहले जाना है आपको यहाँ पर यह होगा कुछ इसर से whatsapp locker जहाँ पर मैंने दुबारा फिर से repeat कर दे तो एक बार जैसे दूसर आप अपनी setting में जाओगे then आपको click कर देना है additional setting में additional setting पे click करने के बाद आपको click कर देना है accessibility पे यदि Samsung का मॉयल है ओपो का मॉयल है बीवो का तो डारेक्ट दोस्तो download services सर्च करें जैसे click करेंगे then आपको chat for lock ok कर देना है अब ok करने के बाद application को open करना है जैसे application को open करोगे आप सब के सामने कुछ इसा detail मांगेगी एक password आपको set कर लेना है जैसे दूसर आप password set करोगे password set हो जाएगा then दोस successfully कर सकते हो या lock successfully कर सकते है लॉग कर दिया इसे लॉग कर दिया यानि कि आप अपने अनुसार यहां से manage कर सकते हो और यह work करेगा WhatsApp में आ करके जैसे कि यहां पर देखिए मैंने इसे lock किया है then दोस्तों कुछ इसा दे work करेगा जो मैंने password डाला है वही password यहां पर मांगेगा और दोस्तों को security की बात करा बता देता हम आप इस पर क्लिक करें और इस application को hide कर दें hide में जाए hide कर दें इससे क्या होगा यह photo अपने जो यह app है यह hide हो जाएगी और बंदों को पता ही नहीं लगेगा कि कौन सी application से lock लगाया हुआ है तो इसी तरह की tips and tricks की वीडियो को जड़ सकने